नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं प्रेजेंट टाइम पर जो ECOSOC है, ये अभी हाल ही में काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में बना हुआ है। जानेंगे आज के इस वीडियो में कि ये ECOSOC सबसे पहले तो सुर्खियों में क्यों है, इसके साथ ही साथ ये जो ECOSOC है इससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, उन सभी को भी हम लोग इसी वीडियो में देखेंगे। तो बिना आपका ज़्यादा समय लिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करें ये जो ECOSOC है ये है क्या। ये एक्चुअली में United Nation Economic and Social Council है, यानी संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद है, जिसका गठन 26 जून 1945 को किया गया था। इसका मुख्यालय अमेरिका के न्यूयॉर्क में है और साथ ही साथ ये जो ECOSOC है यह एक्चुअली में यूनाइटेड नेशन की जो छह प्रमुख संस्थाएं हैं, यानी यूनाइटेड नेशन की जो सिक्स मेन ऑर्गन्स हैं, उसी का एक हिस्सा है। इसके साथ ही साथ जो संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद है यह असल में संयुक्त राष्ट्र संघ के कुछ सदस्य राष्ट्रों को का एक ऐसा समूह है जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सदस्य देशों को आर्थिक एवं सामाजिक सहयोग तथा विकास कार्यक्रमों में सहायता करता है। इसके साथ ही साथ जो United Nation Economic and Social Council है, इसके अंतर्गत शुरुआत में केवल 18 सदस्य देश थे, बट एट प्रेजेंट भारत सहित इसके अंतर्गत कुल चौवन सदस्य देश हैं। साथ ही साथ इन्हें असल में तीन वर्ष के लिए जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली यानी संयुक्त राष्ट्र महासभा इसके द्वारा चुना जाता है। इसके साथ ही साथ प्रेजेंट टाइम पर United Nation Economic and Social Council के अध्यक्ष कौन है, ये है कॉलिन विक्सन। इसके साथ ही साथ जो इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है इसके पहले अध्यक्ष थे रामास्वामी मुदलियार, जो कि एक भारतीय थे, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। इसके साथ ही साथ बात करिए प्रेजेंट टाइम पर सुर्खियों में क्यों है, अभी हाल ही में जो ECOSOC है यानी कि जो United Nation Economic and Social Council है, इसके अंतर्गत अभी हाल ही में भारत को चार प्रमुख निकायों के लिए चुना गया है। इन चार प्रमुख निकायों में सामाजिक विकास आयोग, गैर सरकारी संगठनों पर समिति, विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी आयोग और साथ ही साथ आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकारों की समिति के लिए भारत को चुना गया है। इसके साथ ही साथ ध्यान रखना है कि जो भारत की ओर से राजदूत हैं प्रीति शरण, इन्हें आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकारों की समिति के लिए एक बार फिर से चुना गया है। साथ ही साथ जो भारत है यह ध्यान रखना ये ECOSOC का सदस्य है, यानी कि जो इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है इसका सदस्य है। इसके साथ ही साथ सन 2022 से 24 के लिए भारत को एशिया प्रशांत क्षेत्र के तौर पर इस परिषद का सदस्य चुना गया है। इसके साथ ही साथ ध्यान रखना है कि जो इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है यह असल में सतत विकास के तीनों आयाम, जिनमें सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरण को यूएन प्रणाली में अहमियत दिलाने के लिए एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसके साथ ही साथ बात करें यूनाइटेड नेशंस की जो छह मेन ऑर्गन्स है ये कौन-कौन सी हैं पता होना चाहिए। इनमें सबसे पहले तो यूएनजीए यानी संयुक्त राष्ट्र महासभा, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, दूसरा है यूएनएससी यानी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, इसके अलावा ECOSOC United Nation Economic and Social Council, इसके साथ ही साथ the Secretariat, International Court of Justice और ट्रस्टीशिप काउंसिल। इसके साथ ही साथ ध्यान रखना है कि जो वन टू फोर है यानी कि यूएनजीए, यूएनएससी, ECOSOC और द सेक्रेटरिएट, इन सभी का जो हेडक्वार्टर है ये कहाँ है? ये न्यूयॉर्क में सभी का हेडक्वार्टर है। इसके साथ ही साथ जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है द हेग में। कहाँ है इसका हेडक्वार्टर? इसका हेडक्वार्टर है द हेग, नीदरलैंड में। इसके अलावा ध्यान रखना है कि ये जो ट्रस्टीशिप काउंसिल है इसे असल में 1 नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को ये जो ट्रस्टीशिप काउंसिल है इसका संचालन रद्द कर दिया गया था। और अब बात करते हैं हमारे आज के टॉपिक से जुड़े जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं उन सभी को। तो सबसे पहले आज का जो पहला सवाल है इसके अंतर्गत आपने बताना है कि अभी हाल ही में किस देश को संयुक्त राष्ट्र ECOSOC की चार प्रमुख निकायों के लिए चुना गया है। इसके अलावा जो आज का अगला सवाल है इसमें आपने बताना है कि जो United Nation Economic and Social Council है इसका गठन कब किया गया था। इन दोनों ही का आंसर आपने करना है कमेंट सेक्शन में। तो बस आज के लिए इतना ही। उम्मीद करते हैं आज हमारा वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो बस आज के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें। आपसे फिर अगले वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद।